नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर। दोस्तों, कल हमने अपनी वीडियो में एनालिसिस किया था कि यहाँ पर मार्केट जो है वो अब यहाँ पर H D F C bank और Banknifty जो है वो कंफ्यूज कर रहे हैं ऊपर जाने से पहले। साथ में साथ में जो मार्केट है वो अभी यहाँ पर बाय ऑन डिप है, जब तक मार्केट आपका ट्वेंटी डे का मूविंग एवरेज नहीं तोड़ देता। और दोस्तों, ये लेवल जो था हमारा वो आ रहा था इक्कीस हज़ार आठ सौ पचास के आसपास। ये लेवल आ रहा था हमारा कल की वीडियो के अंदर। तो हमने कहा था जब भी सपोर्ट के आसपास मार्केट आए, जो कि बीस दिन का मूविंग एवरेज था, उसके आसपास शॉर्ट नहीं करना है। ये हमारी कल बातें हुई थी कल वाली वीडियो के अंदर। तो दोस्तों, आज मार्केट के अंदर क्या हुआ फटाफट से चेक कर लेते हैं। तो मार्केट के अंदर आज देखिए दोस्तों, ये वनडे का कैंडल है आ, आपका nifty का बीस दिन का मूविंग एवरेज जो था वो ये है, जो कि 850 के आसपास ही था। 870 के आसपास मार्केट का लो लगा, वहाँ से मार्केट ने रिकवर करना शुरू किया और इतना शानदार रिकवरी की मार्केट ने कि मार्केट ने कल के हाई के आसपास जाके लगभग क्लोज किया है। तो this is called buy on dip market. जब तक मार्केट 20 दिन के मूविंग एवरेज के ऊपर नीचे नहीं जाएगा, मार्केट बेयरिश नहीं होगा। कल बात करी थी। और शॉर्ट तो करना ही नहीं है बुलिश मार्केट के अंदर, स्पेशली जब मार्केट आपके सपोर्ट के आसपास होता है। कल बात करी थी ये वाली, आज मार्केट में वही हुआ जो कट कॉपी पेस्ट कल बताया गया था, आज मार्केट में वही हुआ है। तो अब कल के लिए क्या है, तो भाई जो रेसिस्टेंस है 22,300 का, ये एक रेसिस्टेंस है, माइनर रेसिस्टेंस है। मार्केट कल इसके आसपास क्या करेगा वो देखने वाली बात होगी। तो मार्केट जो है अभी option chain अगर देखें तो 22,300 के ऊपर जो है पुट राइटिंग हो रखी है, ठीक है। 22,300, 22,400 के आसपास पुट राइटिंग हो रखी है, ठीक है। तो यहाँ पे मार्केट के अंदर कल का दिन जो है पॉजिटिव रहने की उम्मीद है, ठीक है। तो 22,400 तक का आराम से मार्केट घूम फिर के आ सकता है, ठीक है। लेकिन आज के दिन, आज जितना आज के दिन, जितना आज के दिन वो था ना, थोड़ा सा बड़ा मूव था, उतना बड़ा मूव नहीं होगा कल के दिन, लेकिन पॉजिटिव रहने की उम्मीद है। डाटा पॉइंट जो है वो क्या कह रहे हैं, डाटा पॉइंट जो है वो एक सिंपल सी बात कह रहे हैं कि इन्होंने बुलिश पोजीशंस क्लोज करी और मार्केट रिकवर किया। तो बुलिश पोजीशंस क्लोज करना मतलब कि यहाँ पर बुलिश पोजीशंस क्लोज करना मतलब यहाँ पर डाटा रिटेल जो है बियरिश है, रिटेल, रिटेल बियरिश है, तो यहाँ पर मार्केट जो है बुलिश, हमारा डाटा जो है बुलिश माना जाएगा। तो डाटा जो है वो बुलिश है, प्रेडिक्शन जो है वो भी बुलिश है, और कल के दिन का टारगेट जो है 400 तक के आराम से नज़र आ सकते हैं, ठीक है। Banknifty, Banknifty जो है वो सिंपल सी बात है, ये भी बीस दिन के आसपास आया, रिकवर किया, कैंडल अच्छी बनी हुई है। अब इसके लिए अंदर अगला मूव जो है वो इस वाले कैंडल के हाई के ऊपर जैसे जाएगा तुरंत आना शुरू हो जाएगा। तो वेट करना होगा इसके अंदर Banknifty के अंदर कि कल के दिन का हाई जो है वो कट करे मार्केट, ठीक है। और उसके बाद हमारा टारगेट हमें पता है ऑलरेडी जो है वो ये है, जो हमारा गैप है, गैप फिल जो करना है मार्केट को वो करेगा तभी जब मार्केट इस वाले कैंडल के हाई के ऊपर जाएगा।
तो option chain बुलिश है, प्राइस एक्शन बुलिश है, nifty Banknifty दोनों का। और फटाफट से रिलायंस की भी चर्चा कर लेते हैं, डेली बेसिस के ऊपर करते हैं। तो रिलायंस जो है वो क्या कहने की कोशिश कर रहा है, तो रिलायंस जो है वो आज भी बेसिकली वही कर रहा है। रिलायंस अभी कंसोलिडेशन में फंसा हुआ है, तो जब तक ये रिलायंस तीन हज़ार के ऊपर नहीं जाएगा नया फ्रेश मूव नहीं आएगा, ठीक है। H D F C bank फटाफट से चेक कर लेते हैं, H D F C bank क्या कह रहा है। तो H D F C bank जो है वो सिंपल से एक ही बात कह रहा है कि भाई हाँ, तो H D F C bank के अंदर एक छोटी कैंडल बनी है, H D F C bank की वजह से यहाँ पर मार्केट के अंदर अभी रिकवरी नहीं आई, केवल Banknifty के अंदर बात कर रहा हूँ मैं। तो H D F C bank को अंदर स्ट्रेंथ अब तब वापस आएगी जब बीस दिन के मूविंग एवरेज के ऊपर जो है वो क्लोज कर देगा दोबारा से। तो इसका वेट कर लीजिएगा, मतलब Banknifty स्ट्रॉन्ग तब होगा जब H D F C bank चलना शुरू करेगा। H D F C bank अब कल कब चलना शुरू करेगा? वो तब चल, तब चलना शुरू करेगा जब बीस दिन के मूविंग एवरेज के ऊपर रिक्लेम करेगा, ठीक है। समझ में आ गया। तो आज के बड़ा, आज जितना बड़ा दिन आज का था उतना बड़ा दिन शायद ना हो कल के दिन, लेकिन पॉजिटिव बायस के साथ हम जाएंगे और मार्केट में थोड़ा सा पचास सौ पॉइंट के अंदर थोड़ा सा और अप मूव आ सकता है। क्लियर रहिएगा बात को, और थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग की तरफ भी ध्यान देते रहिएगा। जब मार्केट आपका चार सौ से पाँच सौ के बीच में अगर आपको मिलता है कल तो ठीक है, तो प्रॉफिट बुकिंग करना भी time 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 to time बहुत ज़रूरी है। क्लियर बात। तो देखेंगे अब क्या होता है कल, और मिलेंगे अपने Telegram channel के ऊपर। Telegram channel का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Thank you, thank you so much for watching this video. Thank you.